नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिला कोर्ट की ओर से Gyanvapi परिसर के ASI सर्वे पर बड़ा फैसला आ गया है। वजूखाने को छोड़कर पूरे Gyanvapi परिसर का ASI सर्वे कराने की मांग को कोर्ट ने अब स्वीकार कर दिया है। हिंदू पक्ष की ओर से की गई मांग को कोर्ट ने मान लिया है। यहां तक कि हिंदू पक्ष की ओर से विवादित हिस्से को छोड़कर पूरे परिसर की वैज्ञानिक सर्वे की मांग की गई थी। इस पर तीन दिनों की सुनवाई के बाद 14 जुलाई को फैसला सुरक्षित रखा गया था। फैसले के संबंध में हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर जैन ने कहा कि कोर्ट ने विवादित हिस्से को छोड़कर पूरे परिसर का वैज्ञानिक सर्वे कराने का आदेश दिया है। कोर्ट ने ASI को सर्वे की इजाजत देते हुए 4 अगस्त तक रिपोर्ट मांगी है। वैज्ञानिक सर्वे के आधार पर रिपोर्ट आने के बाद कोर्ट में मामले पर आगे की सुनवाई होगी। महिलाओं की ओर से श्रृंगार गौरी की नियमित पूजा की याचिका पर इसके बाद निर्णय होगा। वहीं मामले पर मुस्लिम पक्ष के वकील तौहिद खान और रहीज अहमद ने कहा है कि वे आदेश पढ़ने के बाद हाई कोर्ट जाएंगे और ऑर्डर की कॉपी कल 22 जुलाई को लेकर आएंगे। इस फैसले के बाद आ, कई लोग खुश नजर आए तो कई लोग निराश भी नजर आए। ऐसे में आज के फैसले के बाद कई सवाल भी लोगों के दिमाग में घर कर रहे होंगे। पहला, आखिर क्या Gyanvapi परिसर का मामला, ये विवाद कितना पुराना है और जिस सर्वे की इजाजत दी गई है वो कैसे होगा, इसमें कितना वक्त लगेगा और सबसे जरूरी वजूखाने का सर्वे क्यों नहीं होगा? आपके हर सवाल का जवाब आज की हमारी इस खास रिपोर्ट में। दरअसल अगस्त 2021 में पांच महिलाओं ने वाराणसी के सिविल जज सीनियर डिवीजन के सामने एक वाद दायर किया था। इसमें उन्होंने Gyanvapi मस्जिद के बगल में बने श्रृंगार गौरी मंदिर में रोजाना पूजा और दर्शन करने की अनुमति देने की मांग की थी। महिलाओं की याचिका पर जज रवि कुमार दिवाकर ने मस्जिद परिसर का एडवोकेट सर्वे कराने का आदेश दे दिया था। कोर्ट के आदेश पर पिछले साल तीन दिन तक सर्वे हुआ था। सर्वे के बाद हिंदू पक्ष ने यहां शिवलिंग मिलने का दावा कर दिया। दावा था कि मस्जिद के वजूखाने में शिवलिंग है। हालांकि मुस्लिम पक्ष का कहना था कि वो शिवलिंग नहीं बल्कि फुव्वारा है जो हर मस्जिद में होता ही है। इसके बाद पांच वादी महिलाओं में से चार ने इसी साल मई में एक प्रार्थना पत्र दायर किया। इसमें मांग की गई कि Gyanvapi मस्जिद के विवादित हिस्से को छोड़कर पूरे परिसर का ASI से सर्वे कराया जाए। इसी पर अदालत ने आज फैसला सुना दिया। अब सवाल यह भी है कि सर्वे होगा तो कैसे होगा। अदालत के आदेश पर अब ASI की टीम मस्जिद परिसर का सर्वे करेगी।
हालांकि ASI उस वजूखाने का सर्वे नहीं करेगी जहां शिवलिंग मिलने का दावा किया गया है। हिंदू पक्ष के वकील विष्णु जैन ने बताया कि इस सर्वे में ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार और मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा। हिंदू पक्ष का दावा है कि मस्जिद परिसर के अंदर जो बीच का गुंबाद है उसके नीचे की जमीन से थप थप की आवाजें आती हैं। ऐसा दावा किया गया है कि उसके नीचे मूर्ति हो सकती है जिसे कृत्रिम दीवार बनाकर ढक दिया गया है। हिंदू पक्ष के वकील का कहना है कि ASI की टीम पूरे मस्जिद परिसर का सर्वे करेगी। हालांकि सील्ड एरिया का सर्वे बार बार बोला गया कि नहीं किया जाएगा। अब सवाल है कि आखिर वजूखाने का सर्वे क्यों नहीं होगा? Gyanvapi मस्जिद परिसर के एडवोकेट कमीशन के सर्वे के दौरान वजूखाने में शिवलिंग मिलने का दावा किया गया था। दरअसल सर्वे के दौरान वजूखाने से शिवलिंग जैसी आकृति दिखी थी। हिंदू पक्ष ने इसे शिवलिंग तो मुस्लिम पक्ष ने इसे फुव्वारा बताया था। अभी जो ASI की टीम सर्वे करेगी वो इस वजूखाने और उसमें मिले कथित शिवलिंग का सर्वे तो नहीं करेगी, क्योंकि यह मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में है। जी हां, वजह यह है कि यह मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर इस पूरे एरिया को सील कर दिया गया। इस सर्वे में अब सवाल है कितना टाइम लगेगा, तो आपको बता दें कि वकील विष्णु शंकर जैन का कहना है कि अयोध्या के राम मंदिर मामले में 2002 में ASI का सर्वे कराने की अनुमति मिली थी। तब ASI ने तीन साल यानी 2005 में अपनी रिपोर्ट पेश की थी। उनका कहना था कि Gyanvapi मामले में तीन से छह महीने का समय लग सकता है। इसका कारण यह है क्योंकि अयोध्या की तरह इसके सर्वे का इलाका बहुत बड़ा नहीं है। जिस तरह से अयोध्या में राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का विवाद था, ठीक वैसा ही Gyanvapi मस्जिद और काशी विश्वनाथ मंदिर का विवाद भी है। आपको बता दें कि संकाद पुराण में उल्लेखित 12 ज्योतिर्लिंगों में से काशी विश्वनाथ को सबसे अहम माना जाता है। 1991 में काशी विश्वनाथ मंदिर के पुरोहितों के वंशज पंडित सोमनाथ व्यास, संस्कृत प्रोफेसर डॉक्टर राम रंग शर्मा और सामाजिक कार्यकर्ता हरिहर पांडे ने वाराणसी सिविल कोर्ट में याचिका दायर की। याचिका में दावा किया गया था कि काशी विश्वनाथ का जो मूल मंदिर था उसे 2050 साल लगभग पहले राजा विक्रमादित्य ने बनाया था। 1969 में औरंगजेब ने इसे तोड़ दिया और इसकी जगह Gyanvapi मस्जिद बना दी। इस मस्जिद को बनाने में मंदिर के अवशेषों का ही इस्तेमाल किया गया। Gyanvapi मस्जिद को लेकर पहली बार मुकदमा 1991 में वाराणसी की अदालत में दाखिल किया गया था। हालांकि इसका विवाद तब बढ़ा जब 18 अगस्त 2021 को पांच महिलाओं ने श्रृंगार गौरी मंदिर में रोजाना पूजन और दर्शन की मांग को लेकर कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। आजादी से पहले भी इस मामले में कई विवाद हुए थे और 1809 में विवाद को लेकर सांप्रदायिक दंगे भी भड़के थे। ऐसे में ASI जांच के आदेश सर्वे के लिए बोल दिया गया है और साफ तौर पर इस पर कौन से नए तथ्य निकलकर सामने आते हैं, इससे जुड़ी तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।